Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 11 मई तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। और कोई भी एग्ज़ाम हो, बैंकिंग, SSC, Railway या फिर State पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूज़फुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Who is the director general of the World Health Organization? विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक कौन है? ऑप्शंस हैं Audrey Azoulay, Catherine Russell, doctor Okonjo Iweala या फिर टेड्रोस गेब्रेसियस। तो जल्दी से आंसर कर दीजिए इस क्वेश्चन का, फिर हम आगे बढ़ेंगे। और इसी तरह के क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए। Current Affairs Funda नाम से हमारा चैनल है। India jointly inaugurated the Sittwe port with which country? Bharat ने किस देश के साथ संयुक्त रूप से सितवे बंदरगाह का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है म्यांमार। आपको जानना चाहिए यूनियन मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल और म्यांमार के deputy prime minister admiral Tin Aung San, इन दोनों ने ही मिलकर म्यांमार में सितवे पोर्ट को इनोग्रेट किया है और भारत की ओर से पहली कार्गो शिप भी यहाँ पर पहुँची है। तो भारत की ओर से जो कार्गो शिप है इसको हरी झंडी दिखाई गई श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कोलकाता से। आपको जानना चाहिए अब इस सितवे पोर्ट डेवलपमेंट के साथ ही जो cost and time of transportation है गुड्स का कलकत्ता, अगरतला और आइजोल के बीच में, ये 50% तक डिक्रीज़ हो जाएगा। सितवे पोर्ट की बात करें तो इसे Kaladan multi modal transit transport project के तहत डेवलप किया गया है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसकी फंडिंग की है। आपको बता दें इस प्रोजेक्ट को जो कंसेप्टलाइज किया गया है उसका मकसद ये है कि जो मिज़ोरम है वहाँ पर एक अल्टरनेटिव कनेक्टिविटी प्रोवाइड की जा सके।
इसके तहत जो हल्दिया कोलकाता से या फिर और कोई पोर्ट भारत से, उसको कलादान रिवर म्यांमार से होते हुए फिर मिज़ोरम से कनेक्ट किया जा रहा है, आइजोल से कनेक्ट किया जा रहा है। तो इसमें देखिए इस प्रोजेक्ट के तहत हाईवे रोड ट्रांसपोर्ट होगा मिज़ोरम से पलितवा म्यांमार, उसके बाद फिर पलितवा से सितवे म्यांमार, और फिर उसके बाद सितवे से जो भारत के पोर्ट हैं हल्दिया, यहाँ पर पहुँचा जा सकेगा। देखिए इस मैप से आप ज़्यादा समझ जाएंगे। देखिए आप उधर कोलकाता से आ रहे हैं, है ना, कोलकाता से आए हम सितवे म्यांमार, फिर सितवे से पलितवा म्यांमार में ही, फिर हम चले गए दोबारा भारत में आइजोल में। ठीक है, तो ये जो रूट है ये जो है शॉर्ट पड़ता है, समय की बचत होती है, वरना पूरा घूम कर जाना पड़ता है। अगर हम आइजोल जाएं, है ना, तो घूम के जाना पड़ता है, यहाँ से सीधा पड़ जाएगा ये। तो मतलब म्यांमार के थ्रू हम कहाँ पहुँच रहे हैं, अपने ही भारत में। Which, which small finance bank has partnered RuPay to roll out the business cashback RuPay credit card? किस लघु वित्त बैंक ने business cashback RuPay credit card शुरू करने के लिए रुपे के साथ साझेदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है A U small finance bank. देखिए A U small finance bank इसने रुपे के साथ मिलकर business cashback RuPay credit card launch, launch किया है, जो भी सेल्फ एम्प्लॉयड कस्टमर्स हैं उनकी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए। तो इसमें कई तरह के बेनिफिट्स ये प्रोवाइड करा रहे हैं, जैसे कि 2% cashback, 48 days interest free credit and instant loans. A U small finance bank की बात करते हैं तो हेडक्वार्टर्स जयपुर राजस्थान में, M D and C E O Sanjay Agarwal हैं और टैगलाइन है चलो आगे बढ़ें। Who will be the first woman C M D of India's largest N B F C by net worth? Power Finance Corporation. Bharat के सबसे बड़े N B F C Power Finance Corporation की पहली महिला सी एम डी कौन होंगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है परमिंदर चोपड़ा। आपको जाना चाहिए public enterprise selection board P S, P E S B, इन्होंने परमिंदर चोपड़ा का नाम रिकमेंड किया है किस पद के लिए? सी एम डी पद के लिए, चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर के लिए, चेयरपर्सन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर पद के लिए। अ, किस संस्था का, जो इंडिया की लार्जेस्ट एन बी एफ सी है by net worth, Power Finance Corporation. तो जो ये रिकमेंड करते हैं वो जनरली, अ, जो है सहमति वहाँ पर दे देती है, ठीक है, जो भी एजेंसी है। आपको बता दें फर्स्ट वुमन होंगी जो कि इस पद पर, अ, जो है, अ, अपॉइंट की जा रही हैं, ठीक है। Who won the 2023 Laureus इस, uh, World Sportsman of the Year award? 2023 Laureus World Sportsman of the Year का पुरस्कार किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए है लायनल मेसी।
देखिए अर्जेंटीना के world cup winning captain Lionel Messi, इन्होंने 2023 Laureus World Sportsman of the Year award जीता है। तो दूसरी बार इन्हें Laureus Sportsman of the Year award नामित किया गया है। और इन्हीं की जो टीम है, अर्जेंटीना की टीम, उसको टीम ऑफ द ईयर चुना गया है, Laureus team of the year. साथ ही Laureus World Comeback of the Year award ये गया है डेनमार्क की क्रिस्टियन एरिक्सन को। Which Indian athlete has created a national record in the men's triple jump event? किस भारतीय एथलीट ने पुरुषों की ट्रिपल जंप स्पर्धा में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है प्रवीण चित्रावेल। देखिए प्रवीण चित्रावेल, इन्होंने मेंस ट्रिपल जंप इवेंट में नेशनल रिकॉर्ड को जो है तोड़ा है। अब एक नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया है। एक हवाना क्यूबा में कंपटीशन हुआ है ना, पुरेबा डी कन्फ्रंटेशन 2023 कंपटीशन, इस तरह से इसका नाम था। तो यहाँ पर इन्होंने वन, यहाँ पर इन्होंने 17.37 मीटर की जो है ट्रिपल जंप इन्होंने अचीव की है और टॉप पर रहे हैं, पोडियम में टॉप पर रहे हैं, यानी कि पहला स्थान इन्होंने प्राप्त किया है। तो इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड भी तोड़ा है हमारा। नेशनल रिकॉर्ड रंजीत माहेश्वरी ने बनाया था 2016 में 17.30 मीटर का, तो अब इनके पास आ गया है 17.37 metre. How many medals did India win in the Asian weightlifting championship 2023? एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कितने पदक जीते? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन ए है 3। देखिए इंडियन वेट लिफ्टर्स ने एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप्स 2023 में जो है तीन सिल्वर मेडल्स जीते हैं। गोल्ड कोई नहीं जीता, तीन सिल्वर मेडल्स जीते हैं। ये जो एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप हुई है जिंजू साउथ कोरिया में हुई है। अगर हम इंडियन मेडल्स विनर की बात करें तो विद्यारानी देवी ने 55 केजी कैटेगरी में सिल्वर मेडल जीता है ओवरऑल। विद्यारानी देवी ने ही 55 केजी क्लीन एंड जर्क में सिल्वर मेडल जीता। वहीं जेरेमी लालरिंगुआ इन्होंने 67 केजी में सिल्वर मेडल जीता है स्नैच में। Which ministry launched a learning management information system Saksham? किस मंत्रालय ने learning management information system Saksham launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन ए है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ। देखिए union health secretary Rajesh Bhushan, इन्होंने सक्षम यानी कि stimulating advanced knowledge for sustainable health management इसको लॉन्च किया है। ये क्या है? ये एक लर्निंग मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है, एल एम आई एस है, ministry of health and family welfare द्वारा बनाया गया। तो इसको national institute of health and family welfare ने बनाया है। आपको बता दें इसका मकसद क्या है, online training and medical education provide करना देश में जितने भी हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनको, तो उनके लिए प्लेटफॉर्म है।
Who is the author of the book titled Draupadi Murmu from Tribal Hinterlands to Raisina Hills? Draupadi Murmu from Tribal Hinterlands to Raisina Hills नामक पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है कस्तूरी रे। देखिए एक बुक है Draupadi Murmu from Tribal Hinterlands to Raisina Hills, इसके ऑथर हैं कस्तूरी रे। तो ये इन्हीं के बारे में एक बुक है, एक ट्राइबल गर्ल किस तरह से कई तरह के ऑब्स्टेकल्स को ओवरकम करते हुए एक शीर्ष पद तक पहुंचती है, एक ऊंचाई को प्राप्त करती है। और बुक्स देखेंगे, उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी, इन्होंने एक बुक रिलीज़ की है जिसका टाइटल है साइबर एनकाउंटर्स। इसको उत्तराखंड के डीजीपी अशोक कुमार ने और फॉर्मर डीआरडीओ साइंटिस्ट ओपी मनोचा ने लिखा है। साथ ही आपको जानना चाहिए के के शैलजा, इनका नाम आपने सुना होगा, केरल की फॉर्मर हेल्थ मिनिस्टर रही हैं। इनकी ऑटोबायोग्राफी भी आ रही है जिसका टाइटल है my life as a comrade, तो ये भी जल्द पब्लिश होगी। Andy Murray defeated which player in the final of the ATP Challenger event in Aix in Provence? Aix in Provence में एटीपी चैलेंजर इवेंट के फाइनल में एंडी मरे ने किस खिलाड़ी को हराया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है टॉमी पॉल। देखिए एक मैच हुआ है एक्स इन प्रोविंस में एटीपी चैलेंजर टू टाइटल, इसको एंडी मरे ने जीत लिया। Andy Murray British tennis player हैं और 2005 के बाद से इनका ये पहला एटीपी चैलेंजर टू टाइटल है। तो इन्होंने फाइनल में American tennis player Tommy Paul को हराया है। आपको जानना चाहिए जो एंडी मरे है three time grand slam champion है और 2019 के बाद से इनका ये पहला टाइटल है और क्ले पर जो खेला जाता है वो 2016 के बाद से पहला टाइटल है जो इन्होंने जीता है। Which press organization won the 2023 Pulitzer Prize for Public Services for its wartime coverage of the Ukrainian city of Mariupol? किस प्रेस संगठन ने यूक्रेनी शहर मारियोपोल के युद्धकालीन कवरेज के लिए सार्वजनिक सेवा श्रेणी में 2023 का पुलित्जर पुरस्कार जीता है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन डी है द एसोसिएटेड प्रेस। देखिए पुलित्जर प्राइज अनाउंस हो चुके हैं, तो अगर हम पहले बात करें जर्नलिज्म की तो एसोसिएटेड एसोसिएटेड प्रेस एक्चुअली ये अवार्ड जो है अमेरिका में जो भी एजेंसीज हैं जर्नलिज्म में उनको दिए जाते हैं। तो देखिए जो एसोसिएटेड प्रेस है इसको 2023 का पुलित्जर प्राइज़ मिला है पब्लिक सर्विस कैटेगरी में, क्योंकि इसने जो कवरेज की है यूक्रेन की सिटी मारियोपोल के बारे में, उसको जब बिसीज कर दिया गया था उसके बारे में कवरेज की है, तो वहाँ पर इसको उस रिपोर्टिंग के लिए इसको पुलित्जर प्राइज़ मिला है पब्लिक सर्विस कैटेगरी में। वहीं न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरनेशनल रिपोर्टिंग के लिए अवार्ड दिया गया है। इंटरनेशनल रिपोर्टिंग यानी जिन्होंने रशिया का इन्वेजन जो है यूक्रेन में उसको रिपोर्ट किया। और भी आप अवार्ड देख सकते हैं जर्नलिज्म में किस किस को मिला है, जैसे ब्रेकिंग न्यूज़ रिपोर्टिंग में लॉस एंजलिस टाइम्स को मिला है, वॉल स्ट्रीट जर्नल को मिला है इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्टिंग के लिए, और नेशनल रिपोर्टिंग के लिए वॉशिंगटन पोस्ट को मिला है, इंटरनेशनल रिपोर्टिंग के लिए न्यूयॉर्क टाइम्स हमने देख चुके हैं पहले ही, है ना। अलग अलग तरह की कैटेगरी है इसमें।
अच्छा, इसके अलावा book, books, drama and music में भी अवार्ड दिया गया। तो इसमें एट कैटेगरीज में दिया जाता है, जैसे फिक्शन में आप देखें, ड्रामा में देखिए, हिस्ट्री में, बायोग्राफी में, मेमोर या फिर ऑटोबायोग्राफी में, पोइट्री में, जनरल नॉन फिक्शन में और म्यूज़िक में। तो ये सभी विनर्स हैं, इसमें आप देख सकते हैं। Which insurer has partnered with Indian Industries Association to provide life insurance plans in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh में जीवन बीमा योजना प्रदान करने के लिए किस बीमा कंपनी ने भारतीय उद्योग संघ के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन बी है मैक्स लाइफ इंश्योरेंस। देखिए, मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जो कि एक प्राइवेट लाइफ इंश्योरर है, इसने एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की है इंडियन इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के साथ, ताकि जो एमएसएमई सेक्टर का जो वर्कफोर्स है उत्तर प्रदेश में, उन्हें लाइफ इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जा सके। तो इसके तहत जो मैक्स लाइफ इंश्योरेंस है वो अपना पेनिट्रेशन बढ़ाना चाह रही है उत्तर प्रदेश में, जो भी एमएसएमई सेक्टर वर्कफोर्स है उनको अपना इंश्योरेंस प्रोडक्ट ऑफर करके। Which metro service in the country has introduced paper tickets with QR codes? देसी किस मेट्रो ने क्यूआर कोड के साथ पेपर टिकट पेश किया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही answer option A Delhi metro. देखिए, Delhi metro rail corporation DMRC, इसने अब QR code based paper tickets launch कर दिए हैं अपनी सभी लाइंस पर ट्रैवलिंग के लिए। तो अब यदि आप इस तरह का क्यूआर बेस्ड पेपर टिकट जब आप प्राप्त करते हैं तो उसके बाद आपके पास सिक्सटी मिनट रहते हैं, आप जो है मेट्रो बोर्ड कर सकते हैं। यदि आप सिक्सटी मिनट के तहत ऐसा नहीं करते हैं, एंटर नहीं करते हैं मेट्रो में, तो आपका टिकट इनवैलिड माना जाएगा। As per a report on optimal generation mix for twenty nine, twenty twenty nine thirty, India to have forty one gigawatt of energy storage by which year? Optimal generation mix दो हज़ार उनतीस तीस रिपोर्ट के अनुसार किस वर्ष तक भारत इकतालीस गीगावाट ऊर्जा भंडारण प्राप्त कर लेगा? सही आंसर ऑप्शन ए है ट्वेंटी थर्टी। देखिए, एक रिपोर्ट लॉन्च की गई है जिसका नाम है report on optimal generation mix for twenty twenty nine thirty. इसको रिलीज़ किया है central electricity authority ministry of power ने। इसमें बताया गया है कि दो हज़ार उनतीस तीस तक भारत जो है इकतालीस गीगावाट का एनर्जी स्टोरेज कैपेसिटी प्राप्त कर लेगा, साथ ही सात सौ सत्तर गीगावाट की टोटल इंस्टॉल्ड पावर कैपेसिटी भी प्राप्त कर लेगा। ठीक है, साथ ही इसमें भी बताया कि बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम के लिए भारत को forty one point six five gigawatt की जो है ज़रूरत पड़ेगी दो हज़ार उनतीस तीस तक अपनी इलेक्ट्रिसिटी डिमांड पूरी करने के लिए। अगर हम इन टर्म्स ऑफ जनरेशन बात करें तो बताया गया है कि जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है भारत में नॉन फॉसिल फ्यूल से, तो ये पच्चीस प्रतिशत से बढ़कर जो अभी फ़िलहाल पच्चीस प्रतिशत दो हज़ार बाईस तेईस में जो चवालीस प्रतिशत हो जाएगा दो हज़ार तीस तक।
अगर हम इन टर्म्स ऑफ कैपेसिटी बात करें तो non fossil fuel based sources, जो हमारे सोर्सेज हैं non fossil fuel based sources, ये बयालीस प्रतिशत अभी हैं, इससे बढ़कर चौंसठ प्रतिशत हो जाएंगे दो हज़ार तीस तक। और जो हमारी टोटल इंस्टॉल्ड पावर कैपेसिटी है वो भी सात सौ सत्तर गीगावाट हो जाएगी। Where in India has the US based fintech software company Sagent open its office? America की फिनटेक सॉफ्टवेयर कंपनी साजेंट ने भारत में अपना कार्यालय कहाँ पर खोला है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी चेन्नई है। देखिए सेजेंट एक US based fintech software company है, तो इसने यूएस से बाहर अपना हेडक्वार्टर्स खोला है चेन्नई तमिलनाडु में। तो ये देखिए एक सॉफ्टवेयर कंपनी है, जैसे जो बैंक होते हैं या फिर फाइनेंशियल सर्विसेज होती है ना, उनको मॉर्गेज मॉर्गेज संबंधित या लोन संबंधित सर्व जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो प्रोवाइड कराती हैं। Which country topped a list of 10 countries that accounted for 60% of global maternal deaths, stillbirths and newborn deaths globally? कौन सा देश उन 10 देशों की सूची में सबसे ऊपर है जो विश्व स्तर पर 60% मातृ मृत्यु, मृत जन्म और नवजात मृत्यु के लिए जिम्मेदार है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन ए इंडिया। देखिए हाल ही में यूनाइटेड नेशन द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है, तो उसमें टॉप टेन ऐसी कंट्रीज़ हैं जहां पर पूरे विश्व का 60% global maternal deaths, still births और न्यू बॉर्न डेथ्स होती हैं। उनमें टॉप पर भारत है। साथ ही 51% लाइव बर्थ्स ग्लोबली यहाँ पर होते हैं। तो ये जो रिपोर्ट है इसको जारी किया गया है डब्ल्यू एच ओ, यूनिसेफ और यू एन एफ पी ए द्वारा। कहाँ पर लॉन्च किया गया? International maternal newborn health conference जो कि केप टाउन साउथ अफ्रीका में हुई है। इस कॉन्फ्रेंस को होस्ट किया गया government of South Africa and Align M N H के द्वारा। किसके साथ मिलकर? United States Agency for International Development के साथ मिलकर। तो ये अपने आप में क्वेश्चन है, कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई है? साउथ अफ्रीका में, केप टाउन में। अच्छा, इसमें भी बताया गया है कि 4.5 मिलियन डेथ्स जो हुई हैं उनमें मैटरनल डेथ्स 0.29 मिलियन हैं, स्टिल बर्थ्स जो हैं वो 1.9 मिलियन है और न्यू बॉर्न डेथ्स ये 2.3 मिलियन है। यदि हम 2020-21 की बात करें, सबसे ज़्यादा अफेक्टेड एरिया क्या रहा? Sub Saharan Africa and central and southern Asia. इसमें भी बताया गया है कि भारत में सात लाख अठासी हज़ार मैटरनल डेथ्स हुई हैं, इस, मतलब सात लाख अठासी हज़ार maternal deaths, still births and neonatal deaths हुई हैं 2020 में। और ग्लोबली कितना हुआ? 4.5 मिलियन डेथ्स। साथ ही हमारी जो देश है ये ग्लोबली 17% लाइव बर्थ्स में जो है भारत का जो है शेयर है।
भारत के बाद नाइजीरिया है, पाकिस्तान है और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो है, इथोपिया, बांग्लादेश है, चाइना भी इस कतार में है। Which country hosted the Petersberg dialogue on climate change? किस देश ने जलवायु परिवर्तन पर पीटर्सबर्ग संवाद की मेजबानी की है? सही आंसर ऑप्शन डी जर्मनी है। आपको जानना चाहिए Petersberg dialogue on climate change ये हाल ही में बर्लिन जर्मनी में होस्ट किया गया जर्मनी और यूनाइटेड अरब अमीरात द्वारा। आप सभी जानते हैं कि twenty eighth conference of parties यानी कि C O P twenty eight to U N F C C C ये यू ए ई में होने वाली है, है ना। तो उसी से पहले ये एक कॉन्फ्रेंस लॉन्च की गई है, Petersburg dialogue on climate change. तो देखिए ये जो कॉन्फ्रेंस है ये annual high level political and international forum है। तो हर साल होती है ये कॉन्फ्रेंस, और क्यों होती है? ताकि जो सी ओ पी होने वाला है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ जो होने वाली है, उससे पहले एक नीति बनाई जा सके कि जो सी ओ पी होगा उसमें क्या-क्या हमारे निगोशिएशंस हम करेंगे, किन-किन बातों पर हम चर्चा करेंगे, क्या-क्या निगोशिएशंस होंगे। तो उससे पहले हर साल ये पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग होता है। साथ ही 2023 को year for the global stock take भी बताया गया है। इसका मतलब है कि पेरिस एग्रीमेंट के तहत जो ऑब्जेक्टिव्स सेट किए गए थे तो उनको भी रिविजिट किया जाएगा कि हम हमारे जो एफर्ट्स हैं क्या वो पेरिस एग्रीमेंट में जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको पूरा कर पाएंगे। तो उसी को एक्सेस करने के लिए ये ग्लोबल स्टॉक टेक नाम दिया गया है 2023 के लिए। In which city the foundation stone of Hare Krishna Heritage Tower was laid? Hare Krishna Heritage Tower की आधारशिला किस शहर में रखी गई है? सही आंसर ऑप्शन डी हैदराबाद। देखिए तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव, इन्होंने 400 फुट हरे कृष्णा हेरिटेज टावर की आधारशिला रखी है हैदराबाद में। तो इस टावर में मंदिर भी होंगे और ये 6 एकड़ में कंस्ट्रक्ट किया जाएगा 200 करोड़ रुपए की लागत से। श्री श्री राधा कृष्णा और श्री वेंकटेश्वरा स्वामी का टेम्पल भी यहाँ पर होगा। What is the name of the project for which the Ministry of Housing and Urban Affairs, Ministry of Railways and JICA signed an MOU? उस परियोजना का नाम क्या है जिसके लिए MOHUA, रेल मंत्रालय और JICA ने एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, प्रोजेक्ट स्मार्ट। देखिए Ministry of Housing and Urban Affairs, Ministry of Railways, इन दोनों ने मिलकर Japan International Cooperation Agency JICA इसके साथ एक MOU साइन किया है। किस लिए? प्रोजेक्ट स्मार्ट के लिए। प्रोजेक्ट स्मार्ट का मतलब क्या है? Station area development along Mumbai Ahmedabad high speed rail. तो प्रोजेक्ट स्मार्ट में आ, कम प्रोजेक्ट स्मार्ट के तहत जो भी Mumbai Ahmedabad highway speed railway stations हैं, इसके सराउंडिंग एरियाज जो हैं उनको डेवलप किया जाएगा। देखिए कई तरह के स्टेशन होंगे मुंबई अहमदाबाद के बीच में, जो जो ये हाई स्पीड ट्रेन चलेगी तो वहाँ पर बीच में स्टेशन भी होंगे, तो उनके सराउंडिंग एरियाज़ को डेवलप करने से संबंधित ये एमओयू साइन किया गया है ताकि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी बढ़ सके उन स्टेशंस के आसपास के एरियाज़ में।
तो देखिए टोटल जो है बारह स्टेशंस रहेंगे उस रूट में, है ना। तो उन बारह में से चार जो हाई स्पीड रेल स्टेशन हैं, साबरमती सूरत गुजरात में, विरार और थाने महाराष्ट्र में, तो इसके लिए ये एमओयू साइन किया गया है। सूरत, विरार और थाने तो ग्रीनफील्ड स्टेशन है, जबकि साबरमती ब्राउनफील्ड स्टेशन है। तो जो सूरत, विरार, थाने, ग्रीनफील्ड का मतलब क्या होता है, जो नए सिरे से बिल्कुल ज़मीन ली है उसके बाद फिर नई बिल्डिंग बना रहे हैं, उसको ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट बोलते हैं। ब्राउनफील्ड क्या बोलते हैं, पहले से बिल्डिंग वगैरह बनी हुई है या तो उसको रिनोवेट किया गया है, ठीक है, मतलब पहले से कोई इस्टेब्लिशमेंट उस ज़मीन पर रही है, उसको बोलते हैं brownfield. Previous assignment questions के आंसर देखेंगे। Katepurna wildlife sanctuary is located in which state? Maharashtra. United States President Joe Biden named Indian American Neera Tanden as his domestic policy advisor, who has set a new record by becoming the fastest player to score 5000 runs in one-day international cricket, Babar Azam. Which airline this week became India's first domestic airline since the outbreak of the COVID-19 pandemic to seek bankruptcy protection? Go First. What is the name of the micro blogging platform and social website built on AT protocol that was launched in 2019 by former Twitter CEO Jack Dorsey? Answer is Blue Sky. आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। देखिए एक क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है, त्रिपुरा में एक एस्पिरेंट ने मेरे साथ शेयर किया टेलीग्राम पर। तो त्रिपुरा में हाल ही में एक्साइज सब इंस्पेक्टर का पेपर हुआ होगा, तो उसमें कुछ क्वेश्चन पूछे गए थे, उनको देख लेते हैं। महत्वपूर्ण है ये, चाहे कोई भी आपका एग्जाम है, कुछ ऐसे जनरल क्वेश्चन होते हैं, चाहे आप बैंक का एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम हो, पूछे जाने के चांसेस रह जाते हैं। देखिए आईपीसीसी जो है इसकी फुल फॉर्म पूछी है, क्लाइमेट चेंज से संबंधित है आईपीसीसी, जनरल सा क्वेश्चन है, तो इसका आंसर होगा intergovernmental panel on climate change. ये बेसिक टर्म है, ये आपको पता ही होनी चाहिए। देखिए अब दूसरा क्वेश्चन इसी एग्जाम में पूछा गया त्रिपुरा वाले में, एक्साइज सब इंस्पेक्टर में, among the following which is the landlocked port in India. अच्छा देखिए ये भी 2023 में पूछा गया, और एक आप इधर ये देख रहे हैं ना क्वेश्चन आंसर विशाखापट्टनम में, इधर सी डी एस 2023, इस बार सी डी एस के एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा गया, Visakhapatnam is a landlocked harbour. दूसरा स्टेटमेंट पूछा गया Deendayal port is a tidal port. तो दोनों में से कौन सा सही है, एक सही है, दो सही है, या फिर दोनों सही है, कोई भी सही नहीं है। तो देखिए एक दोनों ही दीनदयाल, ये जो विशाखापट्टनम आपका पोर्ट है इससे संबंधित क्वेश्चन दोनों ही एग्जाम में आ गए, त्रिपुरा वाले में भी और सी डी एस संबंधित। तो ये पोर्ट वाले क्वेश्चन भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, कभी पूछ लेते हैं कि भारत में टोटल मेजर पोर्ट्स कितने हैं, या फिर पोर्ट से संबंधित क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो इसका आंसर क्या है, विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम बिल्कुल लैंडलॉक पोर्ट है। और यहाँ पर अगर हम सी डी एस वाले की बात करें तो दोनों स्टेटमेंट सही हैं। विशाखापट्टनम पोर्ट क्या है, एक लैंडलॉक्ड पोर्ट है, और दीनदयाल पोर्ट एक टाइडल पोर्ट है। तो दोनों सही है स्टेटमेंट। तो इससे क्या आपको आइडिया मिल जाता है जब आप प्रीवियस ईयर देखते हैं कि क्या हमारे ये पोर्ट्स वाले टॉपिक कवर हैं, अगर हमने पढ़े हैं तो क्या अच्छे से हमने पढ़े हैं, ठीक है। इन्वायरमेंट से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि क्योंकि जितना जोर आप देख रहे हैं इन्वायरमेंट से संबंधित कितनी मीटिंग्स हो रही है, कॉन्फ्रेंस हो रही हैं, तो वैसी बात है उससे संबंधित टर्म्स भी आपके एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और भी क्वेश्चन हम इस तरह के देखते रहेंगे। चलिए आज के सेमेंट क्वेश्चन देखेंगे। When was the National Adaptation Fund launched? Who has been honoured with Billboard's Latin Woman of the Year award? When was the National Adaptation Fund for Climate Change launched? ये तो लगता है एक ही क्वेश्चन हो गया। Which cricket association has launched a talent scout program for women to unearth new talents? How many nuclear reactors did the union government recently approve for installation in the country? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो स्टूडेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.